UFC 293 के कार्ड को लेकर काफी ज्यादा लोग ये बोल रहे थे कि ये कार्ड वर्स्ट कार्ड्स में से एक है और सबने इस कार्ड से काफी लो एक्सपेक्ट किया था, बट इस कार्ड ने एक्चुअली में काफी अच्छा डिलीवर किया। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं UFC 293 के मेन कार्ड की टॉप थ्री फाइट से, जिधर सबसे पहले बात करते हैं मैनुअल केप वर्सेस फिलिपे डोसांटोस की। ये फाइट एक काफी amazing back and forth fight थी, जिधर फिलिपे डोसांटोस ने सिर्फ 22 इयर्स के होने के बाद भी काफी अच्छा परफॉर्म किया। फाइट से पहले मुझे लगा था कि मैनुअल केप फिलिपे डोसांटोस को डोमिनेट करने वाला है, बट जब फाइट की बात आई तो हम देख सकते थे कि ये फाइट एक काफी अच्छी बैक एंड फोर्थ फाइट थी। आई थिंक इस फाइट में मैनुअल केप थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंट था, क्योंकि हम देख सकते थे कि इवन जब फिलिपे डोसांटोस मैनुअल केप को बिग पंचेस से अटैक कर रहा था, तब भी मैनुअल केप ने अपनी गेम को चेंज नहीं किया और वो फॉरवर्ड प्रेशर करता रहा और फिलिपे डोसांटोस के साथ ब्रॉल फाइट करता रहा। पर इसी के साथ जब मैनुअल केप फिलिपे डोसांटोस के साथ डिस्टेंस में रहकर फाइट कर रहा था, तब वो इजीली फिलिपे डोसांटोस पर स्ट्रेट पंचेस को थ्रो कर रहा था जो प्रॉपर लैंड हो रहे थे और फिलिपे डोसांटोस उनसे काफी ज्यादा डैमेज ले रहा था और ऐसे लग रहा था कि रेंज में फिलिपे डोसांटोस को पंचेस को ब्लॉक करना ज्यादा अच्छे से नहीं आता है। इवन जब मैनुअल केप ने फिलिपे डोसांटोस को राउंड वन में नॉकडाउन किया, तब वो नॉकडाउन आया था डिस्टेंस में रहकर लेफ्ट स्ट्रेट पंच से। अब मैनुअल केप इस चीज को पूरे थ्री राउंड्स तक कर सकता था, जिधर वो अपने डिस्टेंस को मेंटेन रखकर फिलिपे डोसांटोस को इजीली बीट कर सकता था। But I think Manel Kape चाहता था कि वो फिलिपे डोसांटोस को नॉकआउट करे और इसीलिए मैनुअल केप ने बहुत बार अपने डिस्टेंस को क्लोज करके ब्रॉल फाइट करने का डिसाइड किया। इस ब्रॉल फाइट में दोनों फाइटर्स पंचेस को लैंड कर रहे थे, जिधर कभी कभार Felipe dos Santos big right hooks को भी लैंड कर रहा था जो मैनुअल केप को स्टन कर दे रहे थे। बट जब मैनुअल केप इस ब्रॉल में पंचेस को लैंड कर रहा था तो हम क्लियरली देख सकते हैं कि वो पंचेस बुरी तरह से हर्ट कर रहे थे फिलिपे डोसांटोस को। इन दोनों के बीच जब ब्रॉल हो रहा था और जब मैनुअल केप पंचेस को लैंड कर रहा था तो ये लग रहा था कि ये पंचेस एक मैन थ्रो कर रहा है। बट जब फिलिपे डोसांटोस पंचेस को थ्रो कर रहा था तो इवन अगर वो मैनुअल केप को स्टन भी कर रहे थे, बट वो पंचेस लग रहे थे कि उनमें ज्यादा पावर नहीं है। राउंड वन की तरह राउंड टू में भी सेम स्टोरी रही, जिधर मैनुअल केप ने Felipe dos Santos couple of times hurt किया और फिलिपे डोसांटोस के साथ ब्रॉल भी किया। पर क्योंकि जैसे फर्स्ट राउंड में हुआ था, राउंड टू में भी जब मैनुअल केप ब्रॉल कर रहा था तो फिलिपे डोसांटोस उसको टैग कर ले रहा था और इसलिए जब राउंड टू ओवर हुआ तो हम मैनुअल केप के कोच को सुन सकते थे कि वो मैनुअल केप को कह रहा था कि उसका जैब परफेक्टली लैंड कर रहा है, तो इसलिए उससे डिस्टेंस को क्लोज करने की जरूरत नहीं है और वो इजीली अपने डिस्टेंस को मेंटेन रखकर जैब्स और स्ट्रेट पंचेस को थ्रो कर सकता है। राउंड थ्री में भी सेम ही स्टोरी थी, जिधर ये दोनों फाइटर्स बैक एंड फोर्थ जा रहे थे, बट इस राउंड में हम क्लियरली देख सकते थे कि मैनुअल केप की स्पीड अब बहुत ज्यादा इफेक्ट आने लग पड़ी थी फिलिपे डोसांटोस पर। फिलिपे डोसांटोस देख रहा था अपनी ओपनिंग के लिए, बट इस ओपनिंग को फाइंड करने के लिए जब भी फिलिपे डोसांटोस अपने डिस्टेंस को रेकलेस वे से क्लोज कर रहा था तो मैनुअल केप उस पर बहुत ही फास्ट राइट हुक को थ्रो कर रहा था, जिसने ऑब्वियसली फिलिपे डोसांटोस पर डैमेज किया और ये चीज हम उसके फेस पर भी देख सकते थे।
एंड में मैनल केप इस फाइट को यूनानिमस वे से जीत गया, बट फिलिपे डो सांटोस ने सिर्फ 22 इयर्स के होने के बाद भी काफी अच्छा परफॉर्म किया। और अब बात करते हैं UFC 293 की को मेन इवेंट टाई तुइवासा वर्सेस अलेक्जेंडर वॉल्कोव के बारे में। अलेक्जेंडर वॉल्कोव इस फाइट को जीता बाय सबमिशन, बट ये इजीकिल चोक एक काफी रेयर सबमिशन चोक है। I think Alexander Volkov UFC history में सेकंड या फिर थर्ड फाइटर ऐसा होगा जिसने इजीकिल चोक से किसी फाइटर को सबमिट किया है। अब फाइट की बात करें तो इस फाइट में दोनों फाइटर्स का गेम प्लान बिल्कुल क्लियर था। जिधर टाई तुइवासा का गेम प्लान था कि वो हैवी लेग किक्स को थ्रो करेगा ताकि वो अलेक्जेंडर वॉल्कोव की लीड लेग को टेक आउट कर दे और फिर अलेक्जेंडर मूव भी ना कर पाए, जिसके बाद टाई तुइवासा अपने बिग पंचेस को थ्रो कर सकता है। दूसरी तरफ अलेक्जेंडर वॉल्कोव का गेम प्लान भी बिल्कुल सिंपल था, जिधर वो पूरे टाइम अपने डिस्टेंस को मेंटेन रखेगा और टाई तुइवासा को डिस्टेंस को क्लोज या फिर क्लिंच नहीं करने देगा। अब फाइट को अगर हम क्लोजली देखें तो दोनों ही चीजें वर्क कर रही थी, बट टाई तुइवासा के लिए प्रॉब्लम यह पड़ रही थी कि वो जब भी लेग किक्स को थ्रो कर रहा था तो अलेक्जेंडर वॉल्कोव उसे क्रैक कर रहा था एक बिग राइट स्ट्रेट से। राउंड वन में अगर हम देखें तो फ्यू लेग किक्स के बाद अलेक्जेंडर वॉल्कोव की लीड लेग पर रेडनेस आने लग पड़ी थी और एक टाइम पर अलेक्जेंडर वॉल्कोव जब पंच को थ्रो करने लगा था तो वो अपने लीड लेग पर वेट को नहीं डाल पाया था। बट ये अलेक्जेंडर वॉल्कोव का डैमेज काफी छोटा था अगर हम टाई तुइवासा के डैमेज को देखें। टाई तुइवासा को मेंटली प्रिपेयर होना पड़ रहा था जब भी वो लेग किक को थ्रो कर रहा था, क्योंकि उसे पता था कि जैसे ही वो लेग किक को थ्रो करेगा अलेक्जेंडर वॉल्कोव उस पर बिग राइट स्ट्रेट पंच को थ्रो करेगा। इसीलिए कुछ टाइम के लिए टाई तुइवासा ने इनसाइड लेग को टारगेट करने की ट्राई की, बट इधर भी टाई तुइवासा का गेम प्लान परफेक्ट नहीं गया, क्योंकि जब भी वो इनसाइड लेग किक को थ्रो कर रहा था तो अब Alexander Volkov right straight punch की जगह जैब को थ्रो कर रहा था। बार बार स्ट्रेट पंचेस को लेने के बाद हम देख सकते थे कि टाई तुइवासा का फेस कंप्लीटली बस्ट अप हो गया था। राउंड वन के एंड के टाइम पर फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ जब अलेक्जेंडर वॉल्कोव ने डिसाइड किया कि वो डिस्टेंस को क्लोज करके टाई तुइवासा को बीट करेगा और ये ऑलमोस्ट वर्क कर गया था और मे बी टाई तुइवासा उसी राउंड में नॉकआउट हो जाता अगर राउंड वन में थोड़ा सा और टाइम होता। अलेक्जेंडर वॉल्कोव ने डिस्टेंस को क्लोज किया एक बिग ओवरहैंड राइट से और फिर उसके बाद उसने पंच कॉम्बिनेशंस को थ्रो करना स्टार्ट कर दिया। जैसे ही राउंड वन खत्म हुआ टाई तुइवासा के फेस पर हम देख सकते थे कि वो खुद से डिसअपॉइंटेड था कि वो डिस्टेंस को क्लोज नहीं कर पा रहा है और वो जब भी लेग किक को थ्रो कर रहा है तो वो हमेशा काउंटर हो रहा है। बट क्योंकि टाई तुइवासा के लिए सिर्फ लेग किक्स ही वर्क कर रही थी, इसीलिए टाई तुइवासा के कोचेस ने बोला कि वो इसी गेम प्लान को फॉलो करे और वो लेग किक्स को थ्रो करना बंद ना करे, क्योंकि अगर उसने थोड़ी और लेग किक्स को लैंड कर लिया तो फिर अलेक्जेंडर वॉल्कोव की लीड लेग कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी। राउंड टू में टाई तुइवासा ने यही किया और हम देख सकते थे कि अब अलेक्जेंडर वॉल्कोव इतना फास्ट मूव नहीं कर रहा है और टाई तुइवासा अपने डिस्टेंस को क्लोज करने लग पड़ा था। बट स्टिल फाइट में क्लियर अपर हैंड था अलेक्जेंडर वॉल्कोव के पास और जब टाई तुइवासा डिस्टेंस को क्लोज कर भी रहा था तो तब भी अलेक्जेंडर वॉल्कोव था जिसके ज्यादातर पंचेस लैंड हो रहे थे।
और फिर राउंड टू में कुछ ही टाइम बाद टाई टुइवासा ने फिर से लेग किक को थ्रो किया और इस बार अलेक्जेंडर वॉलकॉव ने टाई टुइवासा की किक को पकड़ा और साइमल्टेनियसली अपने राइट स्ट्रेट पंच को थ्रो किया, जो टाई टुइवासा के फेस को हल्का सा ब्रश करके बॉडी पर लैंड हुआ और इससे टाई टुइवासा नीचे गिर गया। अलेक्जेंडर वॉलकॉव पर फुल माउंट था और इस फुल माउंट से टाई टुइवासा ने बहुत ट्राई की बाहर निकलने की, बट वो ऐसा नहीं कर पाया। और फिर बिग ग्राउंड एंड पाउंड के बाद अलेक्जेंडर वॉलकॉव को ओपनिंग मिली और उसने इजीकल चोक को लॉक इन कर दिया और फिर टाई टुइवासा को सबमिट करना पड़ा। ये थर्ड स्ट्रेट विन थी अलेक्जेंडर वॉलकॉव के लिए और अलेक्जेंडर वॉलकॉव ने इस चीज को क्लियर कर दिया कि वो लास्ट ट्राई कर रहा है टाइटल रन की। तो अलेक्जेंडर वॉलकॉव का ये लास्ट रन काफी अच्छा जा रहा है and let's see Alexander Volkov future में किसके साथ फाइट करता है। और अब बात करते हैं UFC 293 की main event Israel Adesanya versus Sean Strickland के बारे में। इस फाइट में Sean Strickland ने israel adesanya को डोमिनेट वे से डिफीट किया और इस मॉडर्न ईरा में Sean Strickland वो फाइटर है जिसने israel adesanya को हराकर बिगेस्ट अपसेट किया है। जीएसपी और मैट सेरा, जहां मैट सेरा ने जीएसपी को नॉकआउट कर दिया था, आई थिंक उसके बाद ये फाइट रहने वाली है biggest upset in UFC history. अब इन दोनों की फाइट का ब्रेकडाउन मैं ऑलरेडी कर चुका हूं, तो जिसको इनके बीच ब्रेकडाउन देखना है तो वो प्रीवियस वीडियो को देख सकता है, क्योंकि यहां पर मैं ओवरऑल बात करूंगा Sean Strickland और israel adesanya के बारे में। Sean Strickland ने majority of fans, majority of analyst, मेरे जैसे मेजॉरिटी ऑफ यूट्यूबर्स सबको गलत प्रूफ कर दिया, क्योंकि उसने वो करके दिखाया जिसके लिए उसे बोला जा रहा था कि उसके पास कोई चांस नहीं है और वो इस फाइट में नॉकआउट हो जाएगा। अब लाइक डैना वाइट, काफी लोग ये बोल रहे हैं कि israel adesanya इस फाइट में प्रेजेंट नहीं था, वो काफी स्लो दिखा, वो काफी फ्लैट था, बट मेरे ओपिनियन में israel adesanya जैसे अपनी पुरानी फाइट्स में दिखता है एग्जैक्टली वैसे ही दिखा। It was Sean Strickland जिसने israel adesanya को एक नॉर्मल सा फाइटर बना दिया। किसने सोचा था कि israel adesanya जो आर्ग्यूबली एंडरसन सिल्वा के साथ इस मिडलवेट डिवीजन का the greatest fighter of all time है, उसको सिर्फ सिंपल से बॉक्सिंग पंचेस डिफीट कर देंगे। अगर हम इस फाइट को ओपन माइंड से देखें कि Sean Strickland ने इस फाइट में सिर्फ चार वेपन्स को थ्रो किया है। नंबर वन और सबसे मेन चीज वो था Sean Strickland का जैब, सेकंड पंच था स्ट्रेट राइट पंच जिसने israel adesanya को नॉकडाउन किया था, तीसरा पंच था लेफ्ट हुक और वो भी Sean Strickland ने लेटर ऑफ द फाइट में थ्रो करना स्टार्ट किया था, और जो फोर्थ वेपन था वो था deep kick to the body. अब ये थी ओवरऑल असेसमेंट जो Sean Strickland ने थ्रो की, बट अगर इसी फाइट को थोड़ा और ब्रेक डाउन किया जाए तो हम देख सकते थे कि इस बार Sean Strickland ने israel adesanya की बहुत ज्यादा लेग किक्स को ब्लॉक किया था। अब इन लेग किक्स को ब्लॉक करने की वजह से Sean Strickland को बहुत ज्यादा एडवांटेज हुई। Adesanya का गेम प्लान था कि वो Sean Strickland की लेग्स को इतनी बुरी तरह से हर्ट करेगा कि जब भी फिर वो लेग किक को थ्रो करेगा तो Sean Strickland अपने गार्ड को नीचे करेगा लेग किक को डिफेंड करने के लिए, और फिर उसके बाद वो एडवांटेज लेगा एक सडन हेड किक को थ्रो करके। बट क्योंकि Sean Strickland ने काफी ज्यादा लेग किक्स को ब्लॉक किया था, इसलिए Sean Strickland की लीड लेग ज्यादा हर्ट नहीं हुई और इन सब की वजह से उसने अपने गार्ड को ड्रॉप डाउन नहीं किया।
Sean Strickland का स्ट्राइकिंग डिफेंस हमेशा से काफी अच्छा रहा है, जिधर उसका स्ट्राइकिंग डिफेंस है 64%, जो इस पूरे मिडिल वेट डिवीजन में सबसे ज्यादा है। और इस फाइट में उसने पूरी तरह से शोकेस किया कि उसका इतना हाई स्ट्राइकिंग डिफेंस क्यों है। इसी के साथ एक और चीज जो Sean Strickland हर एक फाइट में करता है, जिसने israel adesanya को इस फाइट में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम दी, वो था Sean Strickland का रिलेंटलेस प्रेशर। इस पूरी फाइट में एक टाइम पर भी ऐसा नहीं लगा कि Sean Strickland ने israel adesanya पर प्रेशर डालना छोड़ा है, जिधर israel adesanya बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड था और वो Sean Strickland के इतने ज्यादा प्रेशर से एग्जॉस्ट भी हो गया था। तो I don't think so कि israel adesanya जरा सा भी ऑफ था इस फाइट में। It was as simple as that कि Sean Strickland इस फाइट में बहुत बेटर था। किसने सोचा था कि जिस स्टांस का israel adesanya ने मजाक उड़ाया था जब Sean Strickland नॉकआउट हुआ था एलेक्स परेरा से, वो exact same stance Israel Adesanya को डोमिनेट करेगा। ऑल्सो इसी के साथ मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूं, तो let me know in the comments, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि israel adesanya को अब Rematch नहीं मिलना चाहिए। बट मैंने काफी ज्यादा कमेंट्स को देखा है और डाना वाइट ने भी अपने पोस्ट फाइट इंटरव्यू में ये कंफर्म कर दिया था कि वो देख रहे हैं Sean Strickland और israel adesanya का फिर से Rematch करवाने का। तो let me know in the comments, क्या आप इस Rematch से एग्री करते हो या फिर डिवीजन को मूव ऑन करना चाहिए, क्योंकि israel adesanya को जस्ट अभी एलेक्स परेरा के साथ Rematch मिला था। MMA is so crazy, Sean O'Malley won, Sean Strickland won और अब बारी है the king of chaos Colby Covington की।